Hello everyone, welcome to Shivis classes zone. और आज के वीडियो में हम Measurement चैप्टर से रिलेटेड Word Problems देखेंगे। प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको एडिशन और सब्ट्रैक्शन, अ, करके दिखाया है, तो अगर आपने अभी तक प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं तो क्लास फोर की प्लेलिस्ट में जाके आप वो वीडियोस देख सकते हैं। उसमें मैंने आपको addition, subtraction related to measurement और कन्वर्जन, एक यूनिट से दूसरे यूनिट में कैसे कन्वर्ट किया जाता है, पूरा डिटेल में बताया हुआ है। तो आज हम देखते हैं इससे related word problem. Question is given, Manoj buys 3750 M L orange juice and 2 litre 650 M L pineapple juice. How much juice does he buy in all? तो उसने टोटल कितना जूस बाय किया? तो यहाँ पे इतना उसने ऑरेंज जूस बाय किया और इतना पाइनएप्पल जूस बाय किया है। पूछा जा रहा है कि टोटल कितना बाय किया है, तो सिंपली समझ में आ रहा है कि यहाँ पे ऑरेंज जूस इतना है और पाइनएप्पल जूस इतना है। तो टोटल जूस मीन्स क्या करना होगा, जब भी टोटल दिया होता है या इन ऑल टाइप का पूछता है तो उसमें हमको सिंपली ऐड कर देना होता है। अब बात आती है कि स्टेटमेंट कैसा लिखा जाए। अब स्टेटमेंट में ही बच्चों को ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, तो स्टेटमेंट बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ नहीं है इशू, सिंपली आपको क्वेश्चन में से ही किस तरह से स्टेटमेंट बनाना है ये बच्चों को सिखाना है। अब जैसे कि ये लिक्विड आइटम्स हैं, तो लिक्विड आइटम्स के लिए हम लोग क्वांटिटी का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले लिखेंगे first that quantity of orange juice is equal to 3750 M L. Then next quantity of pineapple juice equals to 2 litre 650 M L. तो अब हमें सिंपली इन दोनों नंबर्स को ऐड कर देना है। अब यहाँ पे जो नंबर दिया हुआ है वो टोटल एम एल में दिया है और यहाँ पे लीटर और एम एल में दिया है। तो या तो हम इसे लीटर और एम एल में कर लें और या इसे भी पूरा एम एल में कर दें। तो इसके लिए आप प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया हुआ कि किस तरह से, अ, यूनिट्स को कन्वर्ट किया जाता है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा 3700 एम एल लिखा है। तो 3700 एम एल को आप ऐसे भी लिख सकते हैं 3.750 एम एल, और इसे हम कैसे लिखेंगे 2.650 एम एल। मीन्स हमने क्या किया, इसको यहाँ जो लीटर दिया है इसको भी हमने एम एल में कन्वर्ट कर लिया। तो इस तरह से थ्री litre seven fifty millilitre, ये हो गया ऑरेंज जूस की क्वांटिटी, और two litre six fifty millilitre pineapple juice की क्वांटिटी है। अब ये हम सिंपली इसे ऐड कर देंगे तो ये zero, five plus five ten का zero carry one, seven plus one eight, eight plus six fourteen का four carry one, three plus two five, five plus one six, और ये पॉइंट के नीचे पॉइंट एज इट इज़ उतर जाएगा और यहाँ पे लिखेंगे एम एल। तो आंसर आ गया six point four zero zero M L. इसको अगर हमें लीटर में कन्वर्ट करना है तो ये हो गया six litre and four hundred millilitre. अब आंसर को स्टेटमेंट में किस तरह से लिखेंगे, क्वेश्चन पूछा how much juice does he buy in all, तो यहाँ पे टोटल क्वांटिटी ऑफ जूस लिखेंगे, total quantity of juice equals to six litre four hundred millilitre. इसको दूसरी तरह से भी लिखा जा सकता है, टोटल क्वांटिटी नहीं लिखनी है अगर क्वेश्चंस में से ही आंसर बच्चों को बताना है तो पूछ रहा है how much juice does he buy in all, तो he buy six litre four hundred millilitre juice in all. इस तरह से भी इसका आंसर लिखा जा सकता है। Now next question is the distance between Dwarka and Mayur Vihar is thirty two kilometre. Dwarka और मयूर विहार के बीच का डिस्टेंस टोटल थर्टी टू किलोमीटर है। If Anuj travels fifteen kilometre three fifty metre by metro, अगर Anuj fifteen kilometre three fifty metre metro से ट्रैवल करता है and the remaining distance by bus, और जो बची हुई डिस्टेंस है उसको बस से कवर करता है, then how much distance does he cover by bus, तो उसने बस से टोटल कितनी डिस्टेंस कवर की। तो यहाँ पे टोटल डिस्टेंस कितनी है, थर्टी टू किलोमीटर है। अभी हमें ये पता है कि द्वारका और मयूर विहार की टोटल डिस्टेंस थर्टी टू किलोमीटर है। तो यहाँ पे लिखेंगे statement total distance from Dwarka to Mayur Vihar equals to thirty two kilometre. यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि इतना लंबा लिखना, लिखना हो, डायरेक्ट आप ये भी लिखवा सकते हैं total distance equals to thirty two kilometre. अब distance covered by metro, Distance covered by metro. Metro से कितनी डिस्टेंस कवर किया है? मेट्रो से 15 किलोमीटर 350 मीटर इतनी डिस्टेंस कवर किया है। हमें क्या पता करना है? और बाकी की जो बची हुई डिस्टेंस है वो बस से कवर करता है और हमें बस का ही पता लगाना है कि बस से वो कितने किलोमीटर गया। तो इस टाइप के क्वेश्चन में बच्चे थोड़ा कंफ्यूज होते हैं। तो इसमें करना क्या है, आप नंबर्स को छोटा करके भी बच्चों को एक्सप्लेन कर सकते हैं। जैसे यहाँ थर्टी टू दिया, यहाँ फिफ्टीन दिया है, तो थर्टी टू फिफ्टीन में थर्टी टू बड़ा है, तो आप कोई भी छोटा नंबर एग्जाम्पल के तौर पे ले सकते हैं। जैसे कि आप बच्चों को ये बता दीजिए कि सपोज़ हमें टेन किलोमीटर तक कहीं जाना है, टेन किलोमीटर जाना है, जिसमें से कि अब टेन से कोई छोटा नंबर लेना है, क्योंकि यहाँ पे थर्टी टू बड़ा है और फिफ्टीन छोटा है, तो टेन से कोई छोटा नंबर ले लें, मान लीजिए सिक्स ले लेते हैं। तो टेन किलोमीटर हमें जाना है, जिसमें से कि सिक्स किलोमीटर हम लोग मेट्रो से चले गए, तो हम और बाकी जो बची हुई डिस्टेंस है वो हमने बस से कवर की है। तो बस से कितनी डिस्टेंस कवर किया है इसको कैसे पता करेंगे? टोटल टेन किलोमीटर है, सिक्स मीटर हम सिक्स किलोमीटर मेट्रो से गए हैं, तो बचा कितना, टेन में से सिक्स क्या कर रहे हैं हम, माइनस करेंगे तो बचा फोर, मीन्स फोर किलोमीटर हम बस से कवर कर रहे हैं। तो यहाँ हमने किया क्या, बड़े नंबर में से छोटे नंबर को माइनस किया, टोटल डिस्टेंस में से मेट्रो के डिस्टेंस को माइनस कर रहे हैं, तो हमें पता चल जा रहा है कि बस की बस से हमने कितना डिस्टेंस कवर किया है। तो यही चीज़ हमें यहाँ करना है, टोटल डिस्टेंस से मेट्रो वाले डिस्टेंस को माइनस कर देना है। तो यहाँ पे अब माइनस करेंगे, यहाँ पे किलोमीटर दिया हुआ, यहाँ किलोमीटर और मीटर दोनों है, तो हमें किलोमीटर और मीटर दोनों का ही कॉलम बनाना होगा, kilometre and metre. Total distance कितनी है, थर्टी टू, और इधर मीटर में कुछ नहीं है तो इसको छोड़ देंगे। फिर फिफ्टीन किलोमीटर और यहाँ पे कितना है, थ्री फिफ्टी मीटर। तो अब क्योंकि यहाँ पे कुछ नहीं है तो यहाँ पे हम ज़ीरो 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 लगा सकते हैं माइनस करने के लिए। अब माइनस करते हैं, ज़ीरो माइनस ज़ीरो ज़ीरो ही आएगा। अब इधर ज़ीरो में से तो फाइव माइनस होगा नहीं, ये इसको वन बोरो देगा, यहाँ बचेगा वन, यहाँ हो गया टेन। अब टेन इसको वन बोरो दिया, यहाँ हो गया टेन और यहाँ हो गया nine. Ten minus five five, nine minus three six, one में से फाइव माइनस होगा नहीं, वन बोरो देंगे इलेवन और यहाँ बचा two. Eleven minus five six and two minus one one. तो answer is sixteen kilometre six fifty metre. अब आंसर लिखने के लिए यहाँ पे लास्ट का देखते हैं, how much distance does he cover by bus. तो यहाँ पे क्वेश्चन में से ही हमें आंसर ले लेना है। He covered 16 kilometre 650 metre by bus. Now question number 5, if there was 50 kg of wheat in a sack, out of which 29 kg 850 gram of wheat was used, how much wheat is still left in the sack? तो टोटल व्हीट, अ, कितनी है सैक में? 50 केजी। तो यहाँ पे लिखेंगे total weight of wheat equals to 50 kg and out of which 29 kg 850 gram of wheat was used. Weight of wheat used equals to 29 kg 850 gram. अब टोटल व्हीट इतनी थी 50 केजी, इसमें से 29 केजी यूज़ हो गई, तो हाउ मच इज़ लेफ्ट। जब भी क्वेश्चन में लेफ्ट दिया होता है इट मीन्स उसमें हमें माइनस करना है। तो यहाँ पे सिंपली यूनिट लिखेंगे केजी एंड ग्राम। तो 50 केजी, ग्राम के साइड कुछ नहीं तो इसको एज इट इज़ छोड़ देंगे, और यहाँ पे 29 केजी 850 ग्राम। जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन में किया था सेम उसी तरह यहाँ पे भी हम 0 0 0 लिख लेंगे एंड देन माइनस करेंगे। 0 माइनस 0 0, 0 में से 5 माइनस होगा नहीं, ये इसको 1 बोरो देगा, यहाँ हो गया 10, यहाँ बचा 4, यहाँ बोरो 1 दिया, यहाँ बचा 9, यहाँ हो गया 10, फिर इसने इसको बोरो दिया, यहाँ 9 और यहाँ 10। 10 माइनस 5 5, 9 माइनस 8 1, 9 माइनस 9 0, 4 माइनस 2 2। तो आंसर इज़ 20 के जी 150 ग्राम। अब यहाँ पे क्वेश्चन में देखेंगे how much wheat is still left in the sack. यहाँ पे लिखेंगे 20 के जी 150 ग्राम wheat is still left in the sack. तो ये थे measurement चैप्टर से रिलेटेड Word Problem. यहाँ पे 3 Word Problem और दिए हैं। ये क्वेश्चंस आप बच्चों को प्रैक्टिस के लिए दे सकते हैं। जिस तरह से मैंने एक्सप्लेन किया है ये क्वेश्चंस उसी तरह से सेम इनको करना है, बस इसमें नंबर्स चेंज हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.